ये देखिए, ये हम पहुंच चुके हैं satopanth tal में। पूरा का पूरा जो पानी है यहाँ पर जमा हुआ है।
Satopanth tal का एक कोना ये है जहाँ पे हम हैं, और एक कोना वो है और एक कोना वहाँ पे बर्फ जमी हुई है।
एक कोना यह है और एक कोना और एक कोना राइट साइड में है।
बोला जाता है कि ये तीन कोने, इसका रहस्य ये है तीन कोनों का कि यहाँ पे आ, एक कोने पे ब्रह्मा जी आके नहाते हैं, एक कोने पे विष्णु जी आके नहाते हैं और एक कोने पे महेश जी आके नहाते हैं। तो इसका ये रहस्य है इन तीन कोनों का।
ये यहाँ पर पूरा आइस है, इसको तोड़ के पानी निकाला जा रहा है। हर हर महादेव दोस्तों, स्वागत है आपका उत्तराखंड के इन खूबसूरत हसीन वादियों में और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। अभी मैं हूँ satopanth tal में, आप देख सकते हो सुबह के बज रहे हैं सात और अभी हम जा रहे हैं सप-, satopanth tal में स्नान करने के लिए। मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये नीलकंठ पर्वत और ये satopanth tal है जो पूरा का पूरा जमा हुआ है। तो हम कल यहाँ पर पहुँचे हुए satopanth tal में। हमारी ये स्वर्ग की सीढ़ियों की जो यात्रा है वो चालू है। इसके बाद हम आपको लेके चलेंगे स्वर्ग की सीढ़ियों की तरफ, जहाँ से पांडव स्वर्ग को गए थे। अभी हम जा रहे हैं satopanth tal में, देखते हैं, स्नान करते हैं, क्योंकि अभी पूरा का पूरा जो पानी है, ऊपर की जो लेयर है वो जमी हुई है। आपको दिखाते हैं कि अभी कैसा है satopanth tal का दृश्य। तो ये देखिए, चलते हैं वहाँ पर, ऊपर से नीचे उतरना है हमको। हम जा रहे हैं,
और पूरा जमा हुआ है बर्फ।
पूरा तालाब जो है satopanth tal का जमा हुआ है। बिल्कुल आपको satopanth tal के इस साल के करीब से दर्शन कराएंगे। और हमारी ये यात्रा बहुत ही खूबसूरत है। आज थोड़ा बहुत मौसम यहाँ पर ख़राब हुआ है। हम आज स्नान यहाँ पर करेंगे क्योंकि कहते हैं यहाँ पर ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों आकर स्नान करते हैं। इतना पवित्र ये तालाब है, इतना पवित्रता है इसमें। ये देखिए सामने बिल्कुल बहुत ही खूबसूरत दृश्य है तालाब का। दोस्तों हमारी ये यात्रा अभी तक बहुत ही अच्छी रही, कठिनाइयाँ बहुत थी यात्रा के दौरान, पर खूबसूरत भी उतनी ज़्यादा रही, क्योंकि ये जो हमारी यात्रा है बहुत ज़्यादा कठिन है। स्वर्ग के मार्ग की जो यात्रा है बहुत ज़्यादा कठिन है, इतनी आसान नहीं है यहाँ पर इस बार, क्योंकि अभी यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्नो है। आप देख सकते हो चारों तरफ स्नो से कवर है। दोस्तों मैं पहुँच चुका हूँ satopanth tal में। पूरा का पूरा जब पानी जमा हुआ है, हमको साइड में थोड़ा सा बर्फ़ हटानी पड़ेगी और उसके बाद वहाँ पर से पानी निकालना रहेगा। ये देखिए, ये हम पहुँच चुके हैं। ये देखिए, ये हम पहुँच चुके हैं satopanth tal में। पूरा का पूरा जो पानी है यहाँ पर जमा हुआ है।
Satopanth tal का एक कोना ये है जहाँ पे हम हैं, और एक कोना वो है और एक कोना वहाँ पे बर्फ जमी हुई है।
एक कोना यह है और एक कोना और एक कोना राइट साइड में है।
बोला जाता है कि ये तीन कोने, इसका रहस्य ये है तीन कोनों का कि यहाँ पे आ, एक कोने पे ब्रह्मा जी आके नहाते हैं, एक कोने पे विष्णु जी आके नहाते हैं और एक कोने पे महेश जी आके नहाते हैं। तो इसका ये रहस्य है इन तीन कोनों का।
तो बहुत ही खूबसूरत तालाब है। सबसे पहले हम इसको प्रणाम करेंगे और फिर जल निकालेंगे। खा लो थोड़ा सा। ये देखिए, जय हो,
ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय बद्री विशाल, ओम नमो भगवते वासुदेवाय,
हर हर महादेव, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ये देखिए पूरा पानी यहाँ पर जमा हुआ है, पूरा तालाब ही जमा हुआ।
जय हो ब्रह्मा विष्णु महेश।
इतना खूबसूरत दृश्य दोस्तों, शायद ही आप लोगों ने पहले कभी देखा होगा। बहुत ही रहस्यमय और तालाब है। और इसकी एक और खासियत है, यहाँ पर अगर कूड़ा होता है इस तालाब में तो दो चिड़ियाँ आती हैं और इस तालाब के कूड़े को उठा के बाहर फेंकती है। ये बहुत ही रहस्यमय है, चिड़ियाँ भी यहाँ पर रहती हैं। और अभी हम यहाँ पर स्नान करेंगे, देखते हैं कि पहले बर्फ़ हटाते हैं फिर उसके बाद आपसे मिलते हैं। ये देखिए दोस्तों, बर्फ़ को ऐसे तोड़ रहे हैं यहाँ पर। ये देखिए पूरा बर्फ़ है। ये देखिए
मिट्टी कर दी मैंने।
मिट्टी कर दी।
ये देखिए दोस्तों, अब इनकी बारी स्नान करने की। देखते हैं कि पानी के अंदर जाते हैं या नहीं जाते हैं।
हर महादेव, जय बद्री नारायण।
पूरा तालाब आप देख सकते हो जमा हुआ है।
जब भगवान ने यहाँ तक पहुँचने की शक्ति दे रखी है तो स्नान करने की भी भगवान देंगे।
चलो लगाओ लगाओ। ये देखिए यहाँ पर स्नान हो रहा है। इतनी फटाफट करो, इतनी देर में लगाओ। हाँ बैठो। ये देखिए डुबकी लगा दी है। हर हर महादेव, हर हर और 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 बैठ जाओ पूरा पहले। हर हर महादेव। ये देखिए हालत खराब हो चुकी है ठंड से।
हर हर महादेव।
हर हर महादेव। बहुत ज़्यादा ठंडा पानी है।
एक और लगाऊं?
आप देख सकते हो यहाँ पर पूरा का पूरा चारों तरफ बर्फ़ है। एक बार फिर यहाँ पर बर्फ़ वाले पानी में डुबकी लगाने की कोशिश। ये देखिए,
नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय बद्री नारायण।
हर हर महादेव, हर हर महादेव, हर हर महादेव। ये लगा दिया दूसरी डुबकी। कैसा अनुभव है।
हर हर महादेव। जब बद्री नारायण ने यहाँ तक पहुँचने की हिम्मत दी है महादेव ने, तो नहाने की भी हिम्मत दी है। बहुत ही साक्षात दर्शन हो गए हैं भगवान के, मजा आ गया।
हर हर महादेव। बस चलो आप चेंज करो। बहुत ज़्यादा ठंडा यहाँ पर है। दोस्तों हम आ चुके हैं satopanth tal में स्नान करके। आप देख सकते हो हमारे ठीक पीछे satopanth tal, जहाँ पर अभी हमने स्नान किया। बहुत ज़्यादा ठंडा पानी, क्योंकि आपने देखा पूरा जो ताले तालाब है, ताल है satopanth tal, वो पूरा बर्फ़ से जमा हुआ है। फिर भी हमें महादेव ने, नारायण जी भगवान ने हमें शक्ति दी और हमने स्नान किया। बहुत आनंद आ गया। नहाने के बाद इतना रिलीफ मिला है, शरीर को ऐसा हल्का सा हो गया। बहुत ही बहुत ही अच्छा अनुभव रहा हमारा।
बहुत ही आनंद आया, क्योंकि इस जगह पे आने का सभी को मौका नहीं मिलता, हमें यहाँ आने का मौका मिला। और उससे भी अच्छी बात है कि यहाँ आके हम लोगों ने स्नान किया। वो कृपा आशीर्वाद भगवान ने अपने आप हम पे बनाए रखा अपना, तो वो सबसे बड़ी बात है। बहुत ही महत्व होता है इस जगह पे स्नान करने का। तो हमने वो जो पल है ना, वो बस जी लिया।
हर हर महादेव।
अभी हमने यहाँ एक वो देखा, गिलहरी टाइप की देखी। आपने देखी कभी गिलहरी टाइप की? बहुत ही अच्छी।
मैं ठीक सामने बैठी हुई हूँ satopanth tal के, और ये सामने आप देखिए ये है satopanth tal और ये हूँ मैं। तो इतने अच्छे दर्शन मेरे यहाँ से हो रहे हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है दर्शन करके। सबसे पहले तो सुबह उठ के पाँच बजे मैं उठी, लेकिन पाँच बजे, साढ़े पाँच, पाँच बजे उजाला हो जाता है और साढ़े पाँच पे यहाँ पे बढ़िया सी धूप निकल जाती है साढ़े पाँच पे, क्योंकि हाई एल्टीट्यूड है। और फिर उसके बाद यहाँ पे इतनी सुबह स्नान करना तो पॉसिबल नहीं होता क्योंकि धूप नहीं आई होती है और बहुत ही ठंड होती है। आसपास की आप जगह देख रहे होंगे पूरी बर्फ़ से ये ढका हुआ है। तो फिर उसके बाद थोड़ा सा रेस्ट करने के बाद सात बजे हम लोगों ने स्नान किया, नीचे कुंड में हम लोग गए। वो वीडियो भी आप लोग देख सकते हैं हमारे चैनल में जाके। वहाँ पे हमने डुबकी लगाई, पूरी आइस जमी हुई थी, उसे हटाने के बाद हम लोग उसके अंदर गए स्नान करने के लिए, वहाँ पे स्नान किया। बहुत ही अच्छा अनुभव रहा आज का। तो पूरी कोशिश की हमने कि वीडियो में कैप्चर कर सकें और आप लोगों को भी दिखा सकें, क्योंकि वीडियो में हम सारा कुछ तो दिखा नहीं सकते। वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा आठ से दस मिनट की होती है, पंद्रह बीस मिनट हम लोग खींच सकते हैं बहुत, क्योंकि इतनी अच्छी इतनी सुंदर जगह पे हम लोग हैं। तो थोड़ा सा हमने सोचा कि चलो ठीक है, थोड़ा सा खींच ली जाए, थोड़ा लंबी वीडियो बना ली जाए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को, आप लोगों को अच्छा लगेगा ये दृश्य देखने में, ये यात्रा में हम लोग लेके आए हैं। तो ये वीडियो शायद हम थोड़ा सा लंबी बनाएँ, तो इससे ज़्यादा तो हो नहीं सकता, सिर्फ पंद्रह बीस मिनट की वीडियो रहती है। लेकिन जो हम यहाँ पे पूरे दिन रह के फील करते हैं वो उसका अनुभव कुछ अलग ही होता है, बहुत ही अद्भुत रहता है। यहाँ पे जो शक्तियाँ हमें मिलती हैं स्नान करते टाइम, हम लोगों को जो फील हुआ, वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे भी बता रही हूँ सामने बैठ के एकदम satopanth tal के। तो बहुत ही अच्छी बात है। मैं बार बार आप लोगों से कहती हूँ कि हम लोग बहुत ही लकी हैं, बहुत ही सौभाग्यशाली हैं कि भगवान का आशीर्वाद हम पे है कि हम ऐसी ऐसी जगह पे पहुँचते हैं और उनका अनुभव करते हैं और आप लोग को भी पूरी कोशिश करते हैं ये सारी जगह दिखाने की जहाँ पे साक्षात भगवानों के दर्शन होते हैं। और बहुत सारे लोग बोलते हैं कि कमेंट में दिखाओ हमें साक्षात भगवान, तो ये कैसे पॉसिबल हो सकता है कि साक्षात भगवान आपको कैमरे में दिखा दें? ये तो अभी तक आ, किसी को भी नसीब नहीं हुआ कि साक्षात भगवान अपनी आँखों से देख लें। वो कुछ एनर्जीज़ होती हैं जो हम फील करते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग बता सकते हैं। हाँ, कुछ रूप में, कुछ किरणों के रूप में, कुछ ज्योति के रूप में हम लोग को जब वो दर्शन देते हैं, हम लोग को जब दिखाई देता है, तो वो चीज़ें हम लोग कैप्चर करते हैं, कोशिश करते हैं कि कैप्चर करें आप लोगों के लिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ऐसे लोग हैं जो ऐसी ऐसी बातें कर देते हैं कमेंट में कि बस सब क्या कह सकते हैं उनसे कि आपने तो बिल्कुल भगवान के दर्शन ही नहीं करवाए, टाइटल में ऐसा लिख दिया कि हम साक्षात दर्शन कर रहे हैं। जो चीज़ें हम फील कर रहे हैं वो चीज़ें आपको दिखा नहीं सकते, और ये चीज़ें कुछ ऐसी होती हैं कि जो वीडियो में हम लोग कैप्चर नहीं कर सकते, नहीं भी नहीं कर सक नहीं भी कर सकते हैं, और ये कैप्चर होने वाली चीज़ें नहीं होती हैं। तो उन लोगों के लिए ये मेरा मैसेज है जो लोग बोलते हैं आपने तो हमें दर्शन ही नहीं कराए, दिखाए नहीं, कहाँ दिख गए भगवान तुम्हें, तो उन लोगों से क्या बोलना। हाँ तो हम लोगों ने अभी बढ़िया चाय पी ली है गर्मा गर्म और यहाँ पे हमने पूजा कर ली है अगरबत्ती जला के सारे देवी देवताओं के आसपास, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है अगर इस स्थान पे देवभूमि में हम लोग रह रहे हैं।
खाना बनाना वहाँ।